नमस्कार दोस्तों अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर भयंकर भूकंप को लेकर आ रही है। जी हां दोस्तों, बता दें एक साथ दो राज्यों की धरती कांपी है। महाराष्ट्र के नासिक में दोस्तों भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। वहीं अरुणाचल प्रदेश में भी धरती कांपी है। महाराष्ट्र के नासिक में 23 नवंबर को भूकंप के झटके महसूस किए गए। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के मुताबिक भूकंप के झटके सुबह लगभग चार बजकर चार मिनट पर महसूस किए गए हैं। रिएक्टर स्केल पर भूकंप की जो तीव्रता है तीन पॉइंट छः मापी गई है। वहीं नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी ने भूकंप से किसी जान माल की हानि की पुष्टि अभी तक नहीं की है। अरुणाचल प्रदेश में भी आज सुबह सात बजकर एक मिनट पर भूकंप के झटके महसूस किए गए और यहाँ पर भूकंप की जो तीव्रता है वो तीन पॉइंट आठ मापी गई है। भूकंप की गहराई जमीन से लगभग 10 किलोमीटर नीचे थी। यह भूकंप अरुणाचल प्रदेश के बसर से अट्ठावन किलोमीटर उत्तर पश्चिम में आया था। साथ ही बता दें कि रिएक्टर स्केल पर 2.0 से कम तीव्रता वाले भूकंप को माइक्रो कैटेगरी में रखा जाता है और यह भूकंप महसूस नहीं किए जाते हैं। वहीं साथियों बता दें कि इससे ज़्यादा के जो भूकंप होते हैं उनको महसूस किया जा सकता है, जैसे कि आज महाराष्ट्र में और अरुणाचल प्रदेश में भूकंप के झटके महसूस किए गए थे। साथियों बता दें कुछ बीते कुछ दिनों से लगातार दिल्ली एनसीआर, उत्तराखंड में भी भूकंप के झटके आए थे। वहीं साथियों अब महाराष्ट्र और अरुणाचल प्रदेश में भी भूकंप के झटके दिखाई दिए हैं और साथियों चक्रवाती तूफान भी और पश्चिमी विक्षोभ भी सक्रिय है, जिसकी वजह से दक्षिणी भारत के राज्यों में जमकर बरसात हो रही है। वहां पर आम जनजीवन भी अस्त व्यस्त हो गया है। मौसम से जुड़ी सभी राज्यों की बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी पाने के लिए आप अभी ही चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक अपडेट जा सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।